प्यारे जन्टा आज शुक्रबार है जन्वरी के बाइस तारीख मैं शुरुआत कने जा रहा हूँ कि नेडर्लं का रखेरिंग ये फैसला दिया है कि फ्रिकंद फन और नेडर्लंड वोलो प्ख अव्वत और व्पशन हमारे देज के जन्टा हमारे सुरीनाम के जन्टा हुलाम के सरकार ने ये फैसला दिया है कि KLM को निकल का लिख्ट फार्ट माच खटाई का LM अपना सभी फ्लाइट मेड अकलांटी से रूट मेड अकलांटी से रूट सुनी नाम नही जलान और जुस देशों में जा है ये अब थोरे दिन के लिए या कुछ दिन के लिए अब ये हवाई जहाज का उरान नहीं होगा क्योंकि नेजलान के जंटा नेजलान के सरकार ने सोचा कि जब वो ये बात परते हैं कि ब्राजिल में यानि होलांड के बाहर बुलकों में ज़्यादा कुरोना फिरस बिसमेटिंग ज़्यादा हो गया है इसी दरके कारंसे वर लड़र बर्श्प्रेदेंग वान तुकर ने ज़्यादेंग वान ज़्यादान होगा इसी कारंसे KLM, हावभाई जहाज कुश्दिन ओक यदिये उरान नहीं करेगा वे जहांदानेग यह भी दर के वजा से भाई जी हम लोग को यह बात पता चला है कि यानि ब्राजिल में यह नई फारियंतन के बाद जो चल रहा है वहाँ ज्यादा तोर पर हो चुका है ज्यादा लोग बिमार हुआ है ब्राजिल में वहाँ पर इस वक्त बहुत मुसीबत है ना बहुत मुसीबत है और ऐसे इसे धेर देशों में यह मुसीबत हो गया है और इसे कारण से यह उरान नहीं होगा नेजलान से सुरी नाम या सुरी नाम से नेजलान या और जतने मुलकों है नेजलान का ठिख्टक का एलम और वहाँ पर उतने के लिए थोड़े दिन के लिए मिनाही कर दिया गया है मारे जन्ता यह मामला बहुत कठिन मामला है भाई जी बहुत कठिन मामला है प्यारे जन्ता कुछ दिनों से हम क्या देख रही हैं ओपा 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 के नाम बहुत बदनाम होते जा रहा है अब ही कल एक प्रोग्राम में मैंने कहा एक उपा के नाम लिया गया बच्ची ने उन्हें इल्जाम लगाया बुरहों को कि उन्हें रेट किया लेकिन जब देयना के उन्दशुक हुआ तो पता चला कि वो बुरहों के लड़का नहीं है यानि कि उस बच्ची को बेबी पैड़ा हो चुका है बेटा लेकिन अब क्या हम देख रहें भाई जी एक उपा जिसका नाम उत्मार बेई एक बुरहों अरसर्ट साल के इसका उमीर है आक्तन जैस्त तहियार इस बुरहों ने एक स्टीफ क्लैंड डॉक्टर को बलातार की है ओपा उत्मार भी आक्तन स्यास्त तहियार भला बताईए का की इस उमीर से इंसान ठीक से चल नहीं पाता है हड्या उनकी क्रोक क्रोक करने लगता है बुरहों के एक गोरी धड़ड़त एक गोरी उधा छितना जाए इनका तमासा देखो ये तमासा देखो स्टीफ क्लैंड डॉक्टर को ये रेट की अब रहुआ और ये स्टीफ ये फिर तिन यार स्टीफ क्लैंड डॉक्टर थी या है और ये स्वांगर हो गई स्वांगर प्यारे जंटा श्वांगर का इलावा अब आप तो सब को जानत है मौसी देएना अंदसुक हुआ कल देएना अंदसुक हुआ है और पता चला है कि ये बुरहुआ उत अपमर बेई है एस अख़ पैंशोनेर दे लबोरंट लबोरंट और ये तरेक्स सेटिंग पर ये बात पता चला कि ये बुरहुआ का लड़का है भाईया इतना मुसीबत है काका अब काहे जब रेक्टर माहितरी ने उनकी सामने ये बात अइलान की कि देएना अंदसुक ये बताती है कि आप ही उस बच्ची को बलाटकार किये हैं हमारे सुरी नाम के जनता ये सब बात कोट में हुआ समझें न अब इतना दो टक बात है बलाटकी क्या कहता है इभी तो …सरे तीन साल संतो बोम्वा जाना चाहिए द्री नहौ लुफी और स्यल्स त्रफ इनको रेक्तर हथोरी मार और दिया रेक्तर माहितरी कुलदीब सिंग माहितरी कुलदीब सिंग मार इस हथोरी पलो, तुजू संते बूमा, एक दूम संते बूमा, 68 यार के, तो अगा से क्याकर ते ये, पलो, तुमा, ये, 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 ये यब अब दहाज हो अबने सीव ओफ़ाको अपर, कि यपख़े कि अबऊहाई, ऑन्याव कर एफ़्दा करीं से बनौरी आप थिस्जाना करीं से। झहीं आद slipped एंधने इंदग अजित करीं ाद्नीर करीं स我们 आवने अभी चें से। झाले। भला बताईए का हो लगा बुरहओन को जब सूदो बुरहओन बुरहओन ये अभी एक बुरहओन के बार कर मैंने कहा लेकिन ठीक भाई दियना के अंदर सुक्ते पता चला कि उस बुरहओन का नहीं लेकिन और किसी को होगा देखो फरकी सेंग में बहुत सो लोग फरकी सेंग में काम किये हैं और ये फरकी सेंग सत्रह हजार लोग ने घर घर कार्चा बट रहे हैं या उपर पेसकार बातिन है मिनेश्टे रीफा ब्यना से साके के हुकुम से कुछ पैसा जमा हुआ था पांसो हज्जा जहाते पता है परमाजबो नौप उसके क्रोई से ये पैसा चोरी हो गया है कुछ लोग गिरफ्तार भी हुआ है क्योंकि ये बात अब आगे अंदे सुक हो रहा है लेकिन मिनेश्टर फान बेनलां से साके ब्रोंतो सो मोहर जो और फिसर प्रेसिदेंट ब्रेस्वे एक पैसला लिया कि ये ज़र दूसरा पैसा निकाल करके इन लोगों जो काम किये हैं इनको पैसा मिल जाना चाहिए चुनाओ के पैसा तो ये पैसा सत्रह हज़ार लोग के दிया जा रहा है जो 25 मैजे के चुनाओ में काम किये हैं रखेरे 50 मिलियून पैसा जमा किया है इनों को देने के लिए जो लोग परमाई हो नोठोथ बगारा बगारा जगे पर काम किये हैं इन सब के अपईशा मिलने लगा है एक मामला हम आपके सामने रखने जा रहा हूँ भाईजी बुद्ध के सबेरे सबेरे के बात है ये एक मकान पिकिन सारून के बात है घर में घुश करके डाकूओं ने इस परिवार का हाथ पाउ बांध दिया एरो पैसा, एसर देई पैसा, गहना एन स्वार्ट बिश जिसका कैन टेकन पे ये एन तख तक एन फिर तक ये छेन करके चार खमास करदे रोफर्स ये सब इनके हाथ में पिस्टोल था उसे धंकी से या ख़वेर था बस उस परिवार के सब कुश लोट करके वहाँ से वो लोगे भाग गया है प्यारे हमारे देख्स के निवास्यों हैट कुफित नेखंतीन के कोडिनाट से टीम फाइन हट कॉर्स पलिश से शुरी नाम ये जो सामन वेर्किंग कर रहा है दिरेक्टोराथ नाच्छनाल फैल खैसे ये लोगा हेर रिखिस्ट्राशी किया था दिस तंसासी चिठी के लिए अब ये काम खत्म हो चुका है देड लाइन तो है बस तंसाल ये मतलब जहां तक हम सोचे ही है इन देड तक यानिवारी से यानि ओनलाइन हो जाएगा तो प्यारे हमारे सुरी नाम के तमान जनता आप तो जानते हैं कि लोगडाउन साथ बजे शुरू होता है और अगर लोगडाउन के बाद में अगर आपको डाम पर लोग परेगा देखेगा तुम्हारा गिरस्तारी होगा और आपको तीन सौ पचास डार लगेगा इतना बात याद रखियो तीन सौ पचास डार लगेगा मिनेस्टर अलबर्ट यूबिताना मिनेस्टर अलबर्ट यूबिताना ये हैं ट्रांस्पोर्ट कोमिनिकाजी एंट तूरिस्म का मिनेस्टर ये मिनेस्टर क्या कह रहा है अब ये गयाना और सुरी नाम के बारे सोच रहा है इसे कारण से जो फेर है कनवाइमा का फेर अब इन्हें मौका होगा जनता को ले जाना जनता को लाना ये मौका मिनेस्टर अलबजुमीताना अब बार्चित कर रहा है न गयाना के सरकार गयाना का मिनेस्टर और ये भी ताना दोनोंने बाचित की है अब ये फेर थोरे दिन के भीतल में अब चलेगा गयाना को जाएगा गयाना से सुरी नाम आएगा रह गया है कोफिद नेशन की मामला तो ये वहाँ पर प्रत्रकॉल के मताविक इनके बारे में होगा अंदर शुक तो ये काना वाइमा का फेर अब थोरे दिन के भीतल में ये अब चलेगा भाई भाई नो हैत अना फांक लग कीस बिरो ओका बेई वहाँ पर कुछ नया लेजन को भर्ती किया गया है ये ओका बेई का फोर्शेटर शेख अलीबक्ष साहिब ने कमिनिकासी दिन शुरी नाम को ये सनिशाद दिया है उका बेई में जितने लोग है तो वो तो है उन लोग के नाम आप सुन चुके हैं लेकिन अब जो नहीं लोग मर्ती हो रहा है वो है अन मार्सल लिंगर अन मार्सल लिंगर फेलिसिया पेटरसोन फेलिसिया पेटरसोन लेजन प्यारे जंता, आप तो जानते हैं, ओका बेई का ये नया बस्तिर जो है, उन्हें चाहिए, आनिवले चुनाओ के बारे में, एक अच्छा फरकी सिंग गेश में कढ़ाने के लिए, ए भाईया, आप सुने थे मौसी, अकिम बोतो, वोने अपना चित्थी लेक लीक करके आसाम लेके, जो इन्हें कुरसी जन्ता ने दिया था ब्रुकोपॉंदो में, ये कहा कि इन्हें अब वोच कुरसी के जरूरी नहीं है, सेल्खियों आकिम बोतों के बादें बात कर रही हैं, ये चार जन्वरी को अपना लेट मास्खाद अस पर्लमेंटारियर फरुकोपॉंदों ये इस्तिफा ले लिया था, बदांग कर दिया था, लेकिन जहीं से पता चला, वहां के जन्ता इन्हें बैठा करके समझाया है, इन्हें समझाया उन्हीं के भाशा में, सेल्खियों का, आकिम बोतों के भाशा में, उन्हीं का जन्ता, उन्हीं का आक्टर्मान, उन्हें अठीट से समझाया है, 25 मैई 20 तक 20 तक में जो चुना हुआ, और इन्हें स्टैम मिला यह पार्लफिन ने पहुँच गया तो इनका जंता इन्हें बैट करके समझाया है इनी के भाषा में जब धेख से समझाया है न तो इसमझ गया है और जब धेख से समझर है तो यह ज़डी ज़डी आकर के आसंबली में अपना चित्थी इंटरक कर लिया है अपना चित्थी जो चार जन्वरी को दे करके गया था ना तो ये चित्थी अभी पड़ा लाओ वहाँ पर ना भैया जे बस आकीम बोतो अपना चित्थी निकार लिया है इसका मतलब यह है आकीम बहुतो अपना सेटल फिर से वापश ले लिया है जो शैस निवेर असंब्ली लिट यहां कोट के चैरी होता है विल्फिंग स्तराट के बाद हम करने जा रहा हूँ वहाँ बड़ी बड़ी स्कूल भी है मौशनेर लिल्फिंग स्तराट मैंने का कि वहाँ कांतों सिफीन साक वहाँ होता है शोमवार से यह रस्ता एंडिरेक्टिंग व्याफ हो जाएगा श्रीव आप आरों स्तराट से अंदर जा सकते हैं लोट नहीं पाएंगे आपको उश्व से पीछे से आपको फिर आना चाहिए आरों स्तराट के तरह इस विल्फिंग स्तराट एंडिरेक्टिंग फरकेर हो जाएगा आने वाले सोमवार से मिलिस्टेरी वा उपंबार वेरकर वहां का भीर देख करके और ये फैस्रा लिया है स्कूल की लरकन स्कूल की माबाप उझे लेने काते हैं जगान ये दियता रुखने के लिए सब रस्ता बंद हो जाता वही कोड कचैरी होता तो इसी कारण से अब ये रस्ता एक अलंग से मतलब की एक अलंग से सर चलेगा एक अलंग आप गारी चलाएंगे और दूसरा अलंग यानि गारी आप पर केर कर सकते हैं तो हैंक और उस्ता से शरीफ अंदर आप आ सकते हैं वे फिश्ता आपने लेकिन उस तरफ से नहीं रोश फ्याव कादर से नहीं वो बंद हो जाएगा एन यानि मानदाख से अल्मान लेकिन एन रूसरे नहीं प्याव कादर आपसिजर कैसरा नहीं लेकिन की अमाने आपसम्व sack코 बंदेंग आपश पाम्जिसेल रु आपसम हैं हैं आपसम्जबकास झाल की लेकिन की आपसम्ज हूसर ली छेख यहें, कदो पगूब यहुज़ जैशाब जयांप ते, तोस्कमिनेश प्रेजेळ सुलिलिवनव पचासगों, पचासगों, पचासगों हें, नमस्कमिनेश सुलिवनव, ओर हैं, और हैं अ कदेधिसे सुलिलिवनव, ओर हैं, संतों की प्रिशिदान बरी खुश्याली से उन्हें धनीबाद दिया है और कहा कि यही जो सामर्वेर के रहेगा बंद्रेव से तो हम लोग सोच रहे हैं कि हम लोग और आगे बरहेंगे तिसी कारण से पप कॉंप्यूटर प्रिशिदान ने कहा डिरेक्टर पॉलिटिक एंड बले इस आखली कहें जर अरून हर दिन बुले कि बाकी चीज जो है न इन्हें ले जाकर के रखो जहां पर रखना चाहिए तो दिखी साला करके दिया और प्रिशिदेन्ट ने अपना दिरेक्टर अरून हर दिन के हवाले कर दिया है सब लोग यही बात कहते हैं भाई जी जेस के अंदर में कि सब लोग को डाम पर बहुत धीरा रूप में गारी चलाना चाहिए एक लेट्स डे अन्फे अलेट्फा दिरेक्टरात नाच्शनाल फेल्द खैच बुट्के रात्री को नौ बजे के बात है इंदरा गदिए में एक आरीड़ लूगाँ एक आरीड़ जूगाँ तर वोग तर जानाद मेसिर वग Belandde die op de verhoging van een bushuisje En als gevolg hiervan Gingen drie banden kapot Eén van de banden ging uit de vellig De auto reed verder en draaide om zijn as Daarna belandde deze tegen een hoop gras Die op de berm was geplaatst Somzhen wefpa Eén garii een gedumse opkhaar pukhaar gebaap Bantie sannikar kerkar gebaap Chitra gaya Eén dugg gaya Eén kuchze nebcza baap Inhne Bade me Jahaan te ptah chala To inhne garii ko Slip wakhan ke dvara U'tha kerkwe gaya Parfurmatis Slip wakhan Eek mkana Eek on the nemer Ke mkana Ander 24 Mezen Wefak ke baat Wohan Par Eek Yakh Chorhi Chorhi Hua Banduk Eek Banduk Ke Chorhi Hua Hua 9 Aar 4 Ke Bic Me To Yhe Shkhaifra Mukhaar Ker Mkana Ke Yakh Chorhi Kerke Yhe Lohg Ne Bhaag Gaya Chaleng Ge To Mek Bata Aung Kek Aung Aung Khaim Yakh Bicycle Chana Kerke Ja Ruhi Hay Hay Gens Da Kek Baat 4 Bajay Do Jaha Koeh Eek Bura Ofis Par Dhi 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 Kere Bagal Mek Aya Ja Tash Chheen Karke Skhodr Tash Bas Bho Lohg Ne Bhaag Gaya Hai Is Tash Me 200 SR Dhi Hesley Little Bank Pass Anik Anik Mubil Telephone Raveway Sab Kuch Do Ther Yhe Dhak Bhaag Gaya Chori Yarni Kheech Karke Bhaay Ji Ab Hem Phir Pahun Cheela Wohi Jaga Pher Joghah Se Abhi Hhem Hut Ke Aya Hain Woh Jaga Pher Hem Phir Pahun Chrehy Rhe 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 Opa Feel My Last Takh Ab Sunt Cha Ki Buh Hovwan Ke Ka Ho Gai Jai Buh Hovwan Is Us Kal He Jai Se Korona Fires Hem Toke Bata I Buh Hovwan De Ko Korona Fires Ketra Hem Toke Ka Bata I Opa Feel My Last Forkla Meishe Her Opa Inrich Pai Is Gister Schuldak Befunden Aan Veritelike Aan Randing Van Het Kind Rektor Maitri Kudis Singh Bicari Thak Gai Is A Baat Suna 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 Kee Buna Hovwan Kya Kaha Ho Gai Is Bhai Ya Ito Bhai Ya Ito Jai Sa Brazilyan Paray Ya Bhai Is Waq Musi Ben Ne Raha Hai Three And A Half Yard Self Traff Rektor Maitri Kudis Singh Uthai Sa Thauri Bola Ki Jai Opa Twee And Half Jaar Santo Boma Bam Klaar Afgelopen Jab Jibbe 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 Chiro Rogel Keketi Hai Ki Opa Kya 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 Onke Saat De Verdachte Pleegde De Seksuele Handelingen Met Haar Op Momenten Dat Niemand Thuis Was Piyar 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 Jantah Every Pay Every Pay Every In Kya Rektor Maitri Kudis Singh Three And Half Yard Jail Bhesh Diyah Blehwa Kya Ab Dek Aisan Aisan Bhejati Blehwa Lug Kya Hota Hay Aisan Blehwa Ke Karan Se Sab Blehwa Wohi Mew Pisa Ta Bhaap Sab Wohi Daal Ke Ander Me Ghun Giral Hay Bhas Ghun Wohi Sab Wohi Pisa Gaya Bhaap Pah Kya Samad Me Nahi Aate Kya Blehwa Lug Kya Kya Blehwa Kya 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 Bhaap Bhaap प्यारे जन्ता अब हम आपको बताऊंगा देखो यहां पर एलान है कि एक आदमी जो कोट में बार-बार उन्हें जज़सा सुनाता गया है बार-बार रेक्टर मार्टी कुजी सिंग पताने कि चस्मा समा पहिंती बेचारी कि ना चस्मा पहिंती तब पोच पोच करके बुले कि लाम खुट लीजन कि ये जो हमरे सामने आरेस्तान ख़ड़ा है इनके बारे हम कुछ बोलना चाहेंगे और का नाम बिजाई कुमार बे बिजाई कुमार बे जी खश्टोल खुदरन अन्दा सेख हट इस खिस्टरन फर और देल तो आख्तीन मांदन अन्पुरवादल सालस्टरा तो माइतरी कुल देश सेंग क्या बोल रही है धियान से पर रही है अब क्या बोलती है देट इस जैन अख्तीन दर फॉनस अख्तीन दर फॉनस दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सूरा सुरा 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 अठारा मरतबा यह जज के सामने और इन्हें फॉनस दी गई है प्यारे भाईो अब हम आपको क्या बताएं बाद यह कहिए है बिजए कुमार भी आख्तीन मान दिन अन फॉर्वार लग्स चाल स्राव जो दिया गया है इन पर इख्ञाम की एक बैसिकल यह चोरी की है बिजए कुमार भी बोल रहा है कि एफिट्स एक सौपचास में एक नौजवान से खरीदा है नई खंटी सेक्टेंबर से जेल में है अभी जो कितना दिनों रहेगा अब हम आगे यह बात बताना चाहूँगा इखनासियो आलिया शोको के बारे में यह चार साल के लिए संत्वोना जा रहा है यह एक औरत को 6 अपरिल काउंट का तस ने चोरी की तस में मोबिल टेलीफोन और धेश समान जो थे माइतरी कुंजिव सिंग उनकी सामने चोको खरा है अपने मामा के गारी ले करके यह चोरी किया है बहुत बहुत बात भाईया जी इसलिए चार साल संत्वोना चार साल संत्वोना का की देखो अनेक अनेक परकार की चीज़ देस के अंगर में होता है हम आपको बताते हैं अब देखिए माइतरी नहीं यह रेक्टर मारी मेतंदाफ है मारी मेतंदाफ के सामने रिनाल दोवेई और रेमी ओखरा है कहे के यह दोनों ने यह दोनों के बात सुनिये वाखनें निकेरी में देशक्वेई यॉमक्रिमी नेवन हैंवे सामन इन वरेंड़िगं दे बुट बुट मोतर बुटी वाखनें वेगनोमा ये दोनों सिपाही के बोट का मोटर चोरी के लिया है इंगी ब्रोकी वहाँ ये बोट यहांने बाना था उसे में मोटर लगा था भी बस ये दोनों डाकों ने मोटर को चोरी के लिया अचोरी करके बेश दिया कितना बेश के दिया है त्विंटख डैजन एस एर देई अनन सेकरे डिगो अलियास चाको उकरबाद में चाको एक अमेरिकान को बेश दिया गयाना के तरफ रहता है ये मूतर दुकान में असी हज्जार में बिखता है असी हज्जार रिनावडो रिनावडो ट्रेंटक में बेश दिया है निर्मला माईकू ये सब बात अंद सुक्या और निर्मला जैसे आप सुने हैं प्रेयार अनफुर्वार्डलक के मांग के बस रहत ने हथोरी मार दिया मार दिया हथोरी बप्पा दो साल काहे काहे के सिपाही के बोड के मूट और ये दोनों ने चोई करके और बेच दिया भाई जी और हम कातों हैं बताई अनेक अनेक परकार के चीज हो रहा देश के अंदर में आद दाख बलाफ सुरी नाम में क्या लिखा है हजरत, दॉक्तर हजरत कोख D-MAX वार S-S-S-F पोस्लेक्स 15.752 S-R-D अब हम बली तक काब बली ये बात अगबार ने देखे से काका अब जाने S-S-S-F के अगवा कालू जाने काहे के ये तनाम बेची से अब ये बात आगे अंदर्सुक होगा पोस्लेक्स 15.752 S-R-D तो तो जाने की D-MAX बहुत मंहा में भी के है और ये सब गारी मंहां भी तक हमेशा और देखो तना सस्ता में कुरमो दी हर्जो कुरमो दी हर्जो डिरेक्टिर रेक्टी कुरमो दी हर्जो बेसकर के दिया है हुफरी हजरा दॉक्टर को जो मेश्डिरेक्टिर है स्ताथी के वंद्सका 14 जुली 22 में पोर अ लुटली बद्राग वां 15.000 इसूजू दी मेक्स के बात हम कर रहे है प्यारे जन्ता हमारे स्यूरी नाम के जन्ता सब दुकान को चाहिए प्रेश जो है दुकान के कुछ दाम उतार करके बेचने के लिए और अब देखो कि ये सब भी के है कितना दामे भी के है कितना दामे ना भी के है तो 20% के बात रहा कि ये लोग को और कमती दाम पर चाहिए बेचे के एक खबर सुनियो आमार रंजीच सिंग आजविवर के कमती के लिए कर रंजीच सिंग टॉर्ण बेचे की अबनामें भाइद है ये STF वो पैसा भरेगा रह गया है रेखिनाल शिक्रहिस वानी का उसके बारे में भी बाचित चल रहा है लेकि जतना लोग बिमार है और शिक्रहिस में जाएंगे STF के द्वारा उनका पैसा भरे जाएगा पैसा तब भरेगा हम आपको बताऊँगा भाई ये सुरी नाम के तमाम जन्ता के आज जब हम लईस को देख रहे हैं तो ऐसे लग रहा है कि हम लोग ना सुधर पाएंगे देश में तो तार खफार इस वक्ड़ जो बिमारी है बस मेटेंग सेफ वो होने सेफ नन त्विंट तक 24 घंटे के अंदर में सेफ नन नी खंटक नीवख फार इन 24 घंटे के भीतर में सेफ नन नी खंटक नीवख फार कहां से आई रतना ज़्यादा मोशी आप बताएए सेफ नन नी खंटक कहां से आई से एक 24 घंटा के भीतर में 146 176 फिर तक लोग का मौत हो चुका है इस कुरोना फिरिस के द्वारा 12 इस वर इंटेंसिव केर में है 12 इंटेंसिव केर में और 24 घंटे के भीतर में सेफने ने इखनत नवा खफाल रखस्तरी हुआ है आप बताए काकी कैसे सुधरेगा कैसे जंचा को आप समझाइए कैसे समझाइए भर आप तुभी बताओ ना देखो आप लोगन चलाक चलाक लोग है आप अहीं लोग समझाओ आप हीं लोग समझाओ काहुई देश में भईया जी ना हमारे समच्च बाहर बाप ये नया नया बिमारी लेकर के लोग कहां से आता है कहां से आता है देखिए भाई ये मैं जानता हूँ कि होलांट में आफन कलब भी शुरू है मुझे मालूम है कि बहुत दिनों तक में ही रहेगा और हूलांट जो पहला हूलांट था अब वो हूलांट नहीं है मैंने कई मर्ट बाद ये बाद आप लोग के सामने पेश किये हैं कि हमारा सुरी नामर्ष जो यहां पाइदा हुए है और वो लोग है भी नहीं जानत में आप लोग अगर अपना करोबार ठीक कर सकते हैं अपना पेंशन अपना एटेरिंग तो आप लोग का असली घर से रिनाम है ये बड़े बड़े खेट जो है बड़े बड़े खेट वही में पानी भर रहा है पानी उतर रहा है कुरोबिया पटा का मच्छी चहर रहा है बारिस के समय को कोई अंदा खोटा बना करके देता है और ऐसे मौसम सुरी नाम में जो दुनिया में कहीं नहीं है वहाँ पर आपको लोग जाने से पश्टावा कभी नहीं होगा उन लोग के लिए जिनों का मकार भी यहाँ है उन लोग के लिए जिनों का स्री यहाँ है उन्हों के लिए जिन्हों का परिवार यहां है उन्हों के लिए जिन्हों तो माबाप अभी यहां जिन्दा है वो लोग वहाँ पर जेल के तरह मकामे बंद रहता है उन्हें अपना कारवार ठीक करके जब प्लीन लोग को लाने लगेगा आप लोगा कि अपना घर जुआर होगा अपना रिष्टदार होगा उनसे बात करो बड़े बड़े खेट हैं कुछ पैसाथ के पास जरूर होगा एक छोटा घर बना भी सकते आप क्योंकि आखरी जिंदगी हम लोग को शिरी नाम में बसर करना चाहिए इतना बात हम आपसे कह सकते का कि ये करोना फिरस आया है शिरी नाम में इसको लाया गया है अगर ये नहीं आते तो हम जन्नत में होते अगर ये नहीं होता तो इस वक्षिरी नाम एक जन्नत में लोकर लाया जाता लेकिन नजाने भईया के कर दिमाग में ये बात आया कि हम चली परदेश घूमे और लपेट करके चलाया सर नाम में लपेट करके चलाया सर नाम में और आज वही लपटुआ सब के पकर पकर के लपेचत है अभी मैंजार से कहा जा शेफनन नई खंत लोग को लपेट लिया है शेफननन नई खंत को लपेटी से बाप ये तो बुमा सनेकी से खराब दादा बुमा सनेकी से खराब मौशी शेफननन नई खंत को लपेटी से ये जनता हमारा सरकार निके मतवाप से कहा है लोगदाउन साथ बजे पात बजे सबीरे तक लेकिन दिन में भी ये नवता उता करना नवता करना है तो पुराना धंके नवता मुल्भी साहिब को बोला करके कुरान खुवानी करो बोला किताब फिलो दूर दूर बैठियो और दूर मांगने के बाद सिन्नी खाने के बाद तरी से खाना पकल होगा दल भरी रोटी और दोक्सा के गोश शुरुआ में कुमोटा वाला तो उसको आप तक्सीम करेंगे और फिर अपने अपने घरे मौन का पलगा के घरे तो ये केस्यवर का फेस का हाथ लोग देखे है और जो दूरुशिक बज़े ये लगा की घर के पिछवारे जहाँ परलंग परलंग भैल और लोग ने कणियाव हिलावे लगा तो आप तो जानते वहाँ बोटल और गिलास के बाद चलता है एक एक बोटल खाली हो जाएगा तो कहीं लोंग जॉन कहीं ब्लाग पुस तो कहीं वाइट पुस ये सब पुशव पुशव खाली हो जाएगा इसी कारण से आप लोग ये कुरान खुआनी करो घर में बोला करके पंडित को और पुजा पाथ करो और घर में जो जय से किसकी मुशीवत में हैं उनके लिए प्रातना करो घर में दूर दूर बैट करके भोजन के करने के बाद भोजन करने के बाद आप इजद से पंडित को बिला करो इजद से बहुत इजद से क्योंकि वो आपके घर आता है आपके मांग पूरी करने के लिए हम अपने पंडितों के और मुल्वी को बहुत इज़त से उनको हम लोग को बुलाना चाहिए और काम करने के बाद उनका इज़त करना आप लोग मत बूलना तो एतना बात रहा और उसे दियास्पोरा के जनताओं से मैं कह रहा हूँ कि आप लोग ये एक इतिहासी समसिया है ये जो को ना फिर इस दुनिया में फैला है ये आज को रोणा है काजने भी हान कौन रोणा फिला जाएगा और आप फिर घर के अंदर बंद रहेगा तुम्हारा देश सुरी नाम ये जन्नक देश है वहाँ पर लोट आने से आप यहाँ पर बाकी जिन्दगी बड़ी प्रेम से आप मनाएंगे भाई जी इसलिए हमारा देश के सरकार हमारा देश का प्रेशिदेन चंद्री के पसार संतोकी वो जो फिवरी बारी में नेजलान को जाने के मुकरर किया है अब पता नहीं कि ना जाएगा या जाएगा लेकिन हमारे देश के लोगों के बारे में ज़रू बात करना चाहिए खास करके उन्हों के हक के लिए जो देश के अजादी के मौके पर मुसीबत में ये लोग को देश छोड़ छोड़ करके भगा विचारन मुसीबत के समय पर तो इन लोग को हम लोग को सहाइथा देना चाहिए इन्हें दिवर नच्छनाली के थो जाना चाहिए और वापस आए अपने मुलक में नेजलान के नच्छनाली टेश ये लोग का है ये लोग को स्री नाम को भी दे देना चाहिए ताकि ये लोग अपना जिन्दगिया करके बसर करें श्री नाम में और अपना मतलब की कुछ करना होगा इसकी देश में घर बना करके रुजगार करना होगा तो ये लोग का कंतोर बंद है ये करोना क्षीजर अफीशन के बारे में ये अभी तक बंद रहेगा इतना बात याद रखियो और एक रूम फर्दाश्टे के बारे बात चुनियों फ़ाबियन आ के बारे में कामरा बेउदर पर इनको पहचान लिया लोग ने लेकिन ये इनकार कर रहा है जो फ़ाबियन आ के साथ साथ डच और शोपीनी भी था ये लो फरक्रार किया पुलिची के कि फ़ाबियन भी मौजूद था इसे कारण से 15 फिबरिवारी को ये मुकदमा जज़ के सामने फिर आएगा हम आपको बताओंगा भाई जे प्यारे प्यारे लोग यहाँ पर ओवे का मिनेस्टर ओवे का मिनेस्टर रियात नूर महम्मद मुद के शाम को खुड लाइडिंग बीज पर गया वानिका में यानि बस्तीर रिसॉर्ट नूर्थ वेस्ट के जहां मशीन चलता है एनफी शिर्श्वाम के द्वारा वहाँ पर कंडाल जो भटा था उस कंडाल को सफाग किया जा रहा है यह खुशी के बात है कि रिसॉर्टन कौटा सरमक का पूर्दर लोग जिंगन वहाँ पर अफ़ाल होने लगा है मिनिस्टर ने खुद वहाँ जा करके और इंफरमासी लिया है वारा सांग हो रहे बीश हो ताके लोग जनता के मांग जो है वो समय पर पूरी किया जाए तो भाई जे ऐसे इसे करके बहुत से बात रहा बोलने के लिए हमारे सुरी नाम के जनता हम तो बोलते रहेंगे बोलते रहेंगे आप सुनते रहेंगे सुनते रहेंगे बग यतना बात आप लोग याद रखियो जो हम आप को बताना चाहते हैं भाई जे कि इस वक्त हमारा सिक्कन है इस वानी का वहाँ पर तो भरल है बाब कितना कारंत्यान भरल है और जंता से गुजारिश है कि कोशिश करके कोशिश करना इसमें आपका भलाई है देश के भलाई है आपके परिबार के भलाई है कि आप परवेश के या कहीं बाहर के लोग बेगर मौनकाप उनको दूर रख करके उसे बात करना अगर उनके पास मौनकाप नहीं है तो उनको दूर ख़ड़ा करके उसे बात कित करो और इस बेमारी से दूर रखो इनको समझाओ जनता के क्योंकि हम लोग सोच रहे थे कि ये मामला खतम हो रहा है लेकिन हम रोजानत देखते हैं कि एक एक जादा जादा लोग और विमार होने लगा है भाई जी मुझे इजास्ट देजे का कि बहुत ठेक ही रूपने आप जिल्दी बसर करो बहुत प्यार से इपने बच्चों से बातचित करो अपने परिवार को बोला करके उसको समझा उटा करो और यही मौका है कि जतने बिग्रिवी समसिया था देश के अंदर में मिलकर के बात करके उन्हें सुधारने के कोशिश करो हम यही बात आपसे कहेंगे अगर आपके अंदर में एक टाई नहीं रहेगा तो हम आगे कमी नहीं बढ़ेंगे यह मौका है समझा के काम करो मिलकर के काम करो एक टाई के रुपे काम करो और अपने सरकार के मदद करो ताके वो आप के लिए काम करे मैनद करे नापलस्तरात नौ मुंदर के रहने बाला कबेश, किर्तन, कल्लू के बीसवी सांगर सनी चर जन्वरी के 23 तारिक आछे खोशे माओ के पर नाना जो है हेमराथ से उबालक अपने प्यारे नाती मामा राकेश, मौसी, आशा और शंती मामी, किर्ती, मौसा, अमीत और देवा सभी अपनी प्यारे भाई ने लरकन भाई को बहुत से खुश्या, प्यार, बधाईया और आशिर्वात पेश करते है दिल से निकली हर आशिर्वात तेरी नाम करता हूँ जिन्दगी के सारे खुश्या तेरी नाम करता हूँ नापल्स रात नौ मुंदर के रहने वाला कवेश, केर्तन, कल्लो के बेस्वी सालगरे सनी चत जन्वरी के 23 तारिक आचे खुशी माउ के पर आजी कमलावती कल्लो अपना प्यारा पोता दादा सभी काका, फुवा, बढ़की माई, काकी और फुपः, अपने भतीच, बाकी लरकन भाई को खुश्या, प्यार, बधाया, आशिर्वात वेश करते है हर नई सुभ, हर नई सुभ लाए खुश्यों का नजारा, खुश्यों से भरा रहे दामन तुम्हारा नापल स्रात नौ मुंदर के रहने वाला, कविश, किर्तन, कल्लू के बीसवी सालग्र सनीचर जन्वरी के 23 तारिक आचे खुशी माओ के पर स्रीमान देनस कल्लू, स्रीमती संद्रा, कल्लू, से उबालक अपना प्यारा बेटा, रागनी अपना भाई, शानील अपना सार, सोनाली मामा को बहुत से खुश्या, प्यार और बधाया पेश करते है तेरे आखों में आसू के जगा ना रहे, भगवान करे, सिंदगी में घम का कभी कोई वजा ना रहे निवेरखो फोंडन वेख, प्यारे वेख साथ के रहने वाला एक प्यारा सा छोता सा नन्हा सा ललना है वीराज, रनवीर, साधू, मुंडन संसकार एदवार, जन्वरी के 24 तारिक कल है खुशी मौ के पर स्रीमान जौन साधू, स्रीमती अमरीता साधू अपना लाडला बेटा, आरुश, जैयेश और मनहर अपना प्यारा भाई, आजा सामना रायन साधू अपना पोता को बहुत से प्यार, खुशिया बहुत सारे बधाया पेश करते है खुशिया आये तेरे नाम बल दिन महने और साल बढ़ना दुनिया में तो सब के लिए मिसाल प्यारे वेख साथ नी विर्ख फुंडन वेख के रहने वाला प्यारा सा नन्हा सा ललना है छोते वीराज, रनवीर, साधू मुंडन संसकार एटवार जन्वरी के 24 तारिकल है खुशिमाओ के पर एफ्राम सेहन, फिसर, सौरख वेख 14 से फुपा, राकेश, गनपत, फुवा, गीता, गनपत, साधू अपने प्यारे भतीच रोहीत, आकाश और नेहा अपना भाई, शाया और अश्वीता अपने देवर, आशिका अपने काका को खुश्या और प्यार बहुत सारी बधाया पेश करते है मिले तुम्हे मेरी उमर, लगे ना किसी के नजर, है तु खिलता सी तारा, सभी की आँखों का तारा प्यारे वेख साथ, निवेर्खों फूंदन वेख के रहने वाला प्यारा सा राच दुलारा, वीराच, रनवीर, साधू के मुंदन संसकार एटवार, जनवरी के चौबीस तारी कल है खुशी माओ के पर निवेर्खों फूंदन वेख 102 से, फुप्पा, आनंद, रमसुक, फुवा, कवीता, रमसुक, साधू अपना प्यारा भतीच, संजना, इशाना और पायल अपने भाई को बहुत से प्यार, खुशिया दुलार आशिरवात पेश करते है आशिरवात है, कदम कदम पर तुझे सब का प्यार मिले, भगवन करे, तुझे खुशिया हजार मिले प्यारे वेखसाद, निवेर खफोंदन वेख के रहने वाला प्यारा सानना साराच दुलारा, वीराच, रनवीर, साधू के मुंदन संसकार एटवार, जनवरी के 24 सारी कल है कमिसार स्वेख 146 बे से, फुपपा फिरोस मुलई, फुवा ग्रेस मुलई, साधू अपने भतीच, फणी शा भाई को बहुत से प्यार, खुशिया, दुलार आशिरवात पेश करते है मेरे आशिरवात कहो तुच्पे इतना अजर, कि तु हर दर्द और घम से रहो बेगबर Goedemorgen en van harte welkom bij deze aflevering van gisteren, vandaag en morgen Rachid Spierkaan, कल आशिरकल, het is de uitzending van zaterdag 23 januari en Rachid Spierkaan, कल आशिरकल, is live te beluisteren vanuit Paramaribo op RP The Hot One 89.7 FM het is ook live te zien via YouTube en daarvoor klikt u dan in RBN Suriname Ook online is de uitzending te beluisteren via www.dbsuriname.com en landelijk te zien via Alpha Televisie op kanaal 5.2 Ik ben Serena Eset en ik presenteer u vandaag gisteren, vandaag en morgen Rachid Spierkaans, कल आशिरकल Ik ben er vandaag alleen, vandaag kon Farid Wegans omstandigheden er niet zijn, dus gaan we het samen doen Van onze assistent, onze technische assistent, Sager, die heeft me verteld dat vandaag het na 9 jaar is dat er iemand anders dan Farid Pirkaan, कल आशिरकल aan u presenteert En de laatste persoon die dat gedaan had, was Waylen Shalindra-Giria Singh een parlementariër, naar wie ik persoonlijk heel erg heb opgekeken Iemand die echt op een hele duugdelijke wijze, op een goede manier, het volk wist te vertegenwoordigen in het parlement En het is voor mij een eer om vandaag na 9 jaar het met u te doen We gaan een leuke uitzending ervan maken, we gaan het samen doen U weet het, u kunt bellen naar het programma, u kunt uw opmerkingen maken, uw vragen stellen, uw zegje doen Maar er zijn rules and regulations, er is law and law erbij, dit programma En dat is dat we het respectvol gaan houden En natuurlijk ook dat u gaat letten op de manier hoe u mensen bejegend En uiteraard ook de tijd En dat u dan probeert om één onderwerp aan te snijden Voordat we de lijnen opengooien, moet ik natuurlijk zoals we gebruikelijk zijn dat te doen Dan hebben we de introductie Ik begin alvast om iedereen die een dierbare verloren heeft Om u te kondoleren en u heel veel sterkte toe te wensen met het verlies in deze rouwperiode Ook alle mensen die momenteel liggen in het ziekenhuis of als u thuis bent, als u ziek bent Van harte beterschap toegewenst Natuurlijk hebben we ook de jarigen en alle overige die wat te vieren hebben Ik denk ook aan de mensen die natuurlijk ook zijn afgestudeerd En aan u gefeliciteerd Maar de jarige voor vandaag die wij van harte willen feliciteren zijn Samantha Wolff, dat is mijn nicht Gefeliciteerd Ze is vandaag jarig Toen ik nog klein was en ik heel vaak bij mijn oma bleef Heb ik samen met haar daar gewoond Dus frustrerie en maak er een mooie dag van Tanja Starke en Paulus Soegrisim Die kunnen vandaag ook hun jaardag vieren Farid die heeft mij ook zijn lijst meegestuurd om namens hem de felicitaties ook te doen En voor de lijst van Farid die zijn vandaag jarig Sharmila Damaisai en Ashna Bikari die worden van harte gefeliciteerd Morgen mogen hun jaardag vieren Raoul Rupal en Indra Patadin alvast gefeliciteerd En namens Farid de felicitaties voor Karishma Sital, Cindy Raji en Prim Kirpelani Maandag die kunnen hun jaardag gaan vieren Meneer Henk Redmond en Robert Kafali En namens Farid Pramond Kumar en Heidi Mohamim Raja gefeliciteerd Op dinsdag zijn jarig Kenny Snip, Frank Kuijs en ook Clifton Braham Heel Suriname ken Clifton Braham natuurlijk Hij is gestaard met 1&1 is 3 Hij laat ons heel veel lachen en dat is zo belangrijk in deze tijd Waarbij heel veel mensen onder hoge druk en hoge stress leven Dus Clifton Braham hartelijk dank voor het gelag dat je de samenleving biedt En gefeliciteerd alvast en Prim Binda die is dinsdag ook jarig En tot slot van Farid mogen hun jaardag gaan vieren Die wil hij de felicitaties overbrengen aan Kamlish Ramke Lawan en Mohamed Israat gefeliciteerd Nou dan moet ik u ook zoals dat gebruikelijk is de goud en olieprijzen meegeven De olieprijs is voor vandaag voor een barrel $52,57 En de grootprijs dat bedraagt $1,859,90 voor een troi ounce Nou dan hebben we COVID nieuws We zitten nog steeds in de COVID pandemie Alle landen die hebben ermee te kampen En we gaan eerst kijken naar wat er gebeurt in Suriname En daarna gaan we een uitstapje doen in wat er gebeurt in de rest van de wereld met betrekking tot COVID Het aantal besmettingen tot dusver in Suriname is $7,985 Dus we gaan richting $8,000 Het aantal mensen dat hersteld geworden is van COVID is $7,914 En helaas zijn het aantal personen dat is overleden aan COVID $148 De mensen in het ziekenhuis momenteel dat zijn er 93 En in intensive care liggen er nu op dit moment 15 personen In isolatie zijn er 285 En degenen die nu in quarantaine zijn dat zijn er 839 personen Zoals u weet zijn er al vaccins Suriname de regering heeft gekozen om te gaan werken met het Pfizer vaccin Dat is het vaccin dat tevens goedgekeurd is door de WHO En de regering die heeft aangegeven dat zij graag een landelijk fonds wilt gaan opzetten Bestemd voor de vaccinatie met name de aanschaf daarvan En zal dat dus een fonds moeten zijn in samenwerking tussen de overheid en het bedrijfsleven En voor de bedrijven zijn daarbij genoemd Verzekeringsmaatschappijen, goudmaatschappijen De investeerders die allemaal eigenlijk naar gekeken zou worden om te helpen Om die bijdrage te leveren om die vaccinaties op gang te kunnen brengen Er is een heleboel dat daarmee gepaard zal gaan Los van de logistieke organisatorische zaken om die vaccinaties te kunnen doen Ga je ook nog hard moeten gaan zetten op voorlichting Want de mensen moeten weten wat spuit je eigenlijk in je lichaam Dat is de voorlichtingscampagne die op gang zal moeten komen Bekend is dat er nu al een down payment gedaan is van ongeveer 20% En dat is dus om 20% eigenlijk van die gemeenschap te kunnen vaccineren Er is dus nog een heel groot deel van die samenleving die gevaccineerd zal gaan moeten worden Het kost heel veel geld en we weten Suriname heeft op dit moment geen geld Dus een grote uitdaging voor de regering en vandaar dus ook het fonds waar men aan wilt gaan beginnen De opslag van het vaccin is al bekend dat zal plaatsvinden in het regionaal ziekenhuis Wanika En daardoor worden opgeslagen bij temperaturen van min 80 graden Het is heel erg cool De kinderen tussen 0 en 18 jaar die zullen niet worden gevaccineerd En ook voor wat onze kinderen betreft is intussen ook al bekend Dat in elk geval tot gisteren de school nog niet is begonnen En afhankelijk van hoe COVID zich ontwikkelt zal dan worden beslist Of de schooldeuren maandag weer open gaan en onze kinderen weer onderwijs kunnen gaan genieten Nou nu internationaal COVID Nederland die heeft strengere maatregelen aangekondigd Nederland heeft het bijzonder moeilijk met COVID Er waren vorige week alleen in een week waren er ongeveer 38.000 besmettingen Dat is schandalig veel Dus Nederland treft nu allerlei maatregelen om te proberen om COVID beheersbaar te krijgen Om hem onder controle te krijgen En een van de maatregelen die ze hebben getroffen Is dat een heleboel luchtvaartmaatschappijen van verschillende regio's die naar Nederland mogen vliegen 50 tot 60% van de vluchten komen te vervallen En dat zal natuurlijk ook de SLM treffen Dat heeft de SLM zelf ook aangegeven Maar het is niet alleen de SLM Het is de luchtvaart in zijn algemeenheid die heel erg getroffen wordt door COVID De luchtvaart, de toerisme sector, de horeca Dat zijn sectoren die enorm getroffen zijn door COVID Maar als we hem houden op die luchtvaart Dat zien we dat vorig jaar ongeveer 43 luchtvaartmaatschappijen Hun bedrijf hebben moeten sluiten En het aantal mensen dat hun banen kwijt geraakt is Of althans wat ze voorspeld hebben dat het ongeveer zal zijn Voor het eerste deel van 2021 Dat is beraamd op ongeveer 46 miljoen mensen wereldwijd Daar praten we over eigenlijk alle soorten personeel op het gebied van luchtvaart Piloten, stewardess, grondpersoneel Van de schoonmaak tot de catering Mensen die dus al die diensten leveren aan luchtvaartmaatschappijen Maar niet alleen die airlines Maar ook luchthavens De vereniging waar Europese luchthavens in verenigd zijn Die heeft bekendgemaakt dat ongeveer 193 Europese luchthavens failliet dreigen te gaan Dan moeten we direct denken ook aan onze eigen NV-luchthavenbeheer Want natuurlijk is luchthavenbeheer en de airports Die zijn afhankelijk van het vliegverkeer Want die moeten vies betalen om te kunnen landen stijgen enzovoort En die dreigen failliet te gaan Dus die sector heeft het enorm moeilijk En we denken daarbij meteen ook aan onze eigen national carrier De SLM En we weten allemaal dat de SLM in zwaar weer zit De regering heeft een team aangesteld En die gaat na moeten gaan hoe de SLM ondanks COVID Zal moeten blijven voortbestaan Nou, terugkomend op de vaccinaties We weten dat er verschillende vaccins intussen er al zijn gemaakt We hebben vaccins die zijn gemaakt door China, Rusland, Amerika en ook Engeland Die hebben vaccins gemaakt De vraag is nu Hoe gaat die distributie van die vaccins plaatsvinden? En WHO Topman Die heeft gezegd Dat er dreigt te ontstaan Hij noemt dat A catastrophic moral failure Wat dus inhoudt Dat eigenlijk De wereld globaal Dreigt te falen Eigenlijk op moraliteit Wanneer het gaat om een eerlijke Distributie van die vaccinaties Want Om die vaccinaties te kunnen aanschaffen Daarvoor moet je geld hebben Dus die landen Die gaan die vaccinaties moeten kopen Van die farmaceutische bedrijven En als je geen geld hebt Dan dreig je Dan loop je aan de kans als natie Dat je gewoon daar moeilijk voor in aanmerking komt Omdat is aangegeven door de WHO Dat in bepaalde landen Jongeren die eigenlijk niet behoren tot De primaire risicogroep Allemaal in aanmerking komen voor vaccins Terwijl in die armere landen De mensen die juist behoren tot de risicogroep Die niet kunnen krijgen En dat heeft allemaal te maken met De distributie En om ervoor te zorgen Dat de distributie goed kan plaatsvinden En dat toch een beetje die eerlijkheid is gewaarborgd Is er zo'n platform gecreëerd Dat is COVAX En 180 landen in de wereld hebben zich aangemeld bij COVAX Suriname is daar ook een van En de distributie van het vaccin aan Suriname Via de regio Dat gaat ook via COVAX Dus de mensen zitten met hun handen in het haar Over de distributie En eigenlijk om te voorkomen dat niet alleen de rijken In aanmerking komen van het vaccin Maar goed Die vaccinatie die is nu al op gang En zullen we dat dan op de voet volgen Hoe dat zich verder ontwikkelt We gaan de lijnen open gooien U mag bellen Naar het nummer 53 20 37 U mag uw vragen stellen U mag uw opmerkingen maken U mag gerust uw zegje doen En dan gaan we het bespreken Waar ik de vragen kan beantwoorden Ga ik dat zeker doen Als ik het niet weet Ga ik u echt niet zomaar iets gaan vertellen Dan ga ik u aangeven Ik weet het op dit moment niet Ik ga het voor u uitzoeken Maar als u misschien toevallig het antwoord wel weet En ik mocht dat niet meteen weten Dan kunt u ook gerust bellen En dat aangeven Want we gaan het samen doen We hadden vorige week ook Iemand het gebeld over pensioenen En Farid en ik wisten het niet En toen belden Iemand anders En gepensioneerden Zij van nee De pensioenen van mij zijn al gestorven Via die bank enzovoort Dus waar het op neerkomt We gaan samen een leuke uitzending ervan maken Dus u kunt gerust bellen En wij gaan dan het gezellig maken Nou De Centrale Bank van Suriname Die is wat wij merken actief Met het uitvoeren van haar handhavingsfunctie Zoals u weet is de Centrale Bank onder andere belast Met het uitoefenen van toezicht En in dat kader Bij de uitoefening van die functie Heeft de Centrale Bank De vergunning van Cambio City Exchange Per 20 januari ingetrokken En het rechtsgevolg hiervan is Dat die Cambio verboden is Om dus te opereren Als een wisselkantoor We gaan hierover verder praten Maar ik wil de eerste beller De gelegenheid geven Goedemorgen U bent live in de uitzending Goedemorgen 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 Ik feliciteer je dat u alleen Zo'n openingswoord heeft Naar voren gebracht Dank u En mijn vraag luidt als volgt Ik kan me niet voorstellen U kunt zich niet voor mijn volksvertegenwoordiger van de NDP Die heeft ons lachen aangevraagd van DNA Begrijpt u? En nu schrijft u een brief die weer in het parlement wil komen En uw oom Hugo Asset heeft in de media gezegd Dat kan niet Begrijp je? En dat DNA geen bakbouwinklie is Is de ex-minister van natuurlijke hulp van NDP Ik ben zijn naam even kwijt Maar waarschijnlijk weet u waarover het gaat Je dient je ontvraag in Je bent niet eens met NDP En je zegt ik wil een parlementariër worden En ik wil je vragen U bent jurist Misschien kunt u niet systeem En niet kijken wat de grondweg hiervan zegt Dat is mijn vraag En ik wens u echt een heel fijne uitzending Heel hartelijk dank Ja Nou het is duidelijk Dat was ook een van de punten Ik denk dat ik het hierna zou behandelen Breaking news Meneer Akin Boto Parlementariër Intussen gewezen parlementariër Die had op 4 januari dit jaar Ongeveer twee weken geleden Kenbaar gemaakt Dat hij zijn lidmaatschap bij het parlement beëindigt Dat hij ook geen lid meer zo zijn van de NDP En eigenlijk dat hij dus uit de politiek stapt En hij heeft een aantal redenen genoemd En zijn standpunt dan wel zijn besluit ook onderbouwd Nu zien wij dat meneer Akin Boto heeft aangegeven Dat hij eigenlijk wat hij gesteld heeft Nu wilt intrekken Laat maar eerst zeggen Dat wat mij betreft Meneer Akin Boto Een van de parlementariërs geweest is Die het nogal goed gedaan heeft En ook wanneer we kijken naar zijn track record in de politiek Dat hij altijd een goede uitleg heeft gegeven Niet uit de duim dingen zoog Dus toen ik vernam dat hij stapte uit de politiek Vond ik het wel jammer Maar nu zien we Dat hij terugkomt op die beslissing En zoals ze het bekend zeggen Gewezen de beleidsinzichten heeft Hij heeft daarvoor aangegeven Dat nadat hij dus Kenbaar heeft gemaakt Dat hij uit de politiek stap Op aandringen van de achterban Hij dus terugkomt Op dat besluit Dat hij heeft genomen De vraag die nu reist is Als je Kenbaar gemaakt hebt Dat je je lidmaatschap beëindigt Kan je daarop terugkomen In de grondwet is heel duidelijk aangegeven Wat de gronden zijn Voor de beëindiging van het lidmaatschap De voorzitter van het parlement Dat is meneer B Die heeft ook gezegd Dat de juristen nu bezig zijn Om te onderzoeken Wat de procedure is Dat zover hem bekend En ook dat zover mij bekend Gebeurt het voor het eerst Dus het parlement kan niet zeggen Ja uit ervaring Is de procedure die wordt behandeld X of Y Maar goed De procedure die bewandeld moet worden Dat is niet wat de ervaring leert Maar dat is simpelweg wat de wet stelt Ikzelf ben ook bezig te kijken Naar wat kan En hoe moet het gebeuren Indien het kan Dus ik ga u Op deze vraag Kan hij juridisch Ga ik op terugkomen Bij de eerstvolgende aflevering Want we gaan uitzoeken Wat zegt de grondwet Ook de kiesregeling Want die zetel Zou terug worden gegeven Aan de NDP Dus het moet uitgezocht worden Hoe juridisch de vork In de steel zit Maar in elk geval De mensen die hadden gedacht Dat het Dat NDP schip zingen Was wegens vertrek Van meneer Akin Boto Meneer Akin Boto heeft besloten Dat hij Toch de politiek in blijft Goedemorgen U bent live In de uitzending Goedemorgen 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 In de gemeenschap Ik ben naar de psychoneur Gegaan aanzet Je hebt iemand daar Amma Ik kost Die zin Dat je bent zo bang Die vrouw van me wil Niet uit die auto gaan Technie Hij gaat ons Aanvallen En dit en dat Want die man is een gevaar Voor de gemeenschap En die man doet wat Wie gaat over deze mensen Dus En worden deze mensen Ook gevaccineerd Hier is mijn controle Op deze mensen In de binnenstad Als je In de binnenstad Reet Na de lockdown Want ik ben shiftwerker Ik reed met de bus Ik ga langs Hier bij die Onder die balkons Aan de Herenstraat Mirandatraat Zoveel zwervers Daaronder Daar zitten Met Slapen Met kartonnen Wie gaat over deze mensen We betalen Zoveel belasting Dus Zodat wij ook veilig Onze dingen kunnen doen Onze gezin Als je iemand van je huis Naar de winkel stuurt Moet die persoon Niet terugkomen Ik ben lastig gevallen Door het zwerven Ja Nou duidelijk Ja dat was mij Prachtig En Prettig weekend Blij Dat een vrouw Het ook mag doen U heeft lef Dank u Alsjeblieft Dank u wel Ja Vastzaken begreep ik ook Dat Tot zover hem bekend Dat ik de eerste vrouw ben Dus Ja Wie weet dat we dat Zo houden En dat ik samen met Farid Dit leuk programma Dit geweldig programma Door presenteer Samen met u Nou Het is duidelijk waar de beller het over heeft Over de problemen betreffende De zwervers Die het aan het neemt toe Los van de zwervers Wil ik dan direct ook meenemen De kinderen die je ziet op straat Die moeten arbeiden Kinderaarbeid Ze verkopen vluchten Knippa's Awara Noem maar op En je merkt Dat het steeds meer toeneemt Dat het toeneemt Is eigenlijk niet vreemd Omdat wanneer je merkt In elk land Waarbij de economie dropt Je een economische crisis hebt Dan zijn er Is er één ding dat altijd stijgt Is sowieso De criminaliteit Dus wanneer de economie dropt Zie je dan die criminaliteit gaat stijgen En ook zie je dan Groepen die kwetsbaarder worden Dat die ook gaan droppen Eigenlijk in hun In hun leven standaard Die mensen die helemaal Aan de botten waren Van die maatschappelijke ladder Die vervallen dan vaak Hierin En natuurlijk Het zijn ook onze srandamants Die geholpen moeten worden En aan de ene kant Aan de andere kant Moet de binnenstad veilig blijven Zoals de beller zegt Er zijn een paar stichtingen Die belast zijn Met opvang van zwervers Onder andere Organisaties Die zich bezighouden Met het voorzien van eten En kleding Enzovoort Voor deze kwetsbare groep Dak- en thuislozen Maar Wat het probleem is Veelal Zijn de financiële middelen Want ook deze organisaties Hebben die middelen nodig Om te kunnen voorzien In de behoeften Van de dak- en thuislozen En eigenlijk om deze Kwetsbare groep te helpen Om daaruit te komen Dus Die organisaties Die zullen die ondersteuning Moeten krijgen Zij het Van overheidswege Zij het Vanuit de particuliere sector Maar het zijn met name Die organisaties Die Die daarmee Die dat op zich genomen hebben Die dat tot doel hebben Om te kijken naar de dak En thuislozen Voor wat betreft De vaccinaties Van deze kwetsbare groep Zal de minister Dit moeten aangeven Duidelijk is gesteld Dat er prioriteitsgroepen zijn Waaronder de gezondheidsmedewerkers Die hebben echt prioriteit Want we hebben die groep In de strijd tegen COVID Het hartst nodig Dus dat zijn de eerste mensen De frontliners Die in aanmerking zullen komen Voor het vaccin Daarnaast heb je ook nog De andere vestbare groepen Te denken aan onze ouderen Onze senioren burgers Die ook daartoe behoren En vervolgens Zal dan zo worden gekeken Naar welke groep Heeft de meeste prioriteit Qua kwetsbaarheid Maar goed De regering zal moeten aangeven Waar Waar de groep zwervers Althans dak- en thuislozen Onder valt En hoe de regering Daarmee om zal gaan Goedemorgen U bent live In de uitzending Goedemorgen Mevrouw Esset Mijn complimenten alvast Voor dit prachtig programma En het bijzonder Dat u vandaag Het programma alleen verzorgt Dank u De complimenten Ik wil het hebben Over het geval Van meneer Akim Boto Ik vind meneer Akim Boto Echt niet zo principieel Want je schrijft In eerste instantie Een hele lange brief Met een geweldige onderbouwing En nadat je één meeting Heb gehad met De mensen uit Jouw binnenland De mensen die jij vertegenwoordigt Besluit je om die brief Meteen weer in te trekken Ik snap niet dat dat kan En ik hoop echt wel Dat er heel goed naar gekeken wordt Wat ik verder ook vind Is dat meneer Akim Boto Ze helemaal nog niet bewezen heeft In het parlement Ik heb meneer Akim Boto Haast niets worden zeggen In het parlement En ook als minister Als meneer Akim Boto Nou zelf praat Over concessies Die gegeven zijn En eigenlijk Vraagt hij erom Dat die weer ingetrokken worden Dat vraag ik mij eigen af Hoe verder En hoe principieel ben je Ten aanzien van de zwervers Wilde ik nog ook een punt maken Wat die meneer zegt Je voelt je heel erg onveilig En dan heb ik het over Eén zwerver Die staat op de hoek van de Keizerstraat En de Wanikastraat Dat is gewoon levensgevaarlijk Die meneer heeft één been En die manoeuvreert tussen de auto's Levensgevaarlijk is dat Dus ik vraag me eigen af Als er een instantie is Als de gouvernement Niet iets daaraan kan doen Dank u Dat is mijn bijdrage En een fijn weekend verder Dank u En voor u ook een fijn weekend Ja Voor wat de dak- en thuislozen betreft Heb ik al aangegeven Er zijn organisaties Die zich hiermee bezighouden Maar Het probleem met waarin iedereen zit Daar zitten zij ook in De meeste hebben tekort Aan financiële middelen Dus Het is eigenlijk aan de gemeenschap Tevens Om te helpen Om deze organisaties te ondersteunen Zodat zij op hun beurt Ook die ondersteuning en die hulp Kunnen bieden aan deze kwetsbare groep Voor wat meneer Akim Boto betreft Zullen we dat nemen ter kennisgeving We zien dat in artikel 68 Van de grondwet Geriegeld is Beëindiging van het lidmaatschap Wel kan ik zeggen dat minister Akim Boto Of althans Gewiezen Hij was minister toen Tijdens de vorige regering Hij was niet zo lang minister Want Zoals u weet Is er een heleboel gerischuffeld Tijdens regering Boto En zijn zittingstermijn Was niet zo lang Hij trat aan als minister Eigenlijk gaande richting het einde En hij heeft eigenlijk moeten dealen met Het zwaarwichtige stuk Van de Afobakkadam Dat lag op zijn bord Dat er veel binnen zijn portefeuille Maar goed We zullen moeten kijken hoe dit zich voltrekt Het zal juridisch moeten worden onderzocht Ik hou niet ervan om zomaar Eigenlijk een standpunt te deponeren Dus het is pas bekend gemaakt Ook ik ga onderzoeken hoe het zit Met het terugtreden in de nationale assemblée En we zullen moeten nagaan In hoeverre meneer Akim Boto Dat werkelijk woord bij daad zal voegen Wanneer hij zei gaat voor het nationale Wel wil ik aangeven Dat we weten niet wat er is gebeurd In de tussentijd Als hij één meeting heeft gehad Of meerdere meetings heeft gehad Wat we wel weten Is dat hij in het binnenland In elk geval in Broekeponde Zit hij heel erg sterk Dus ik kan me voorstellen Dat zijn achterban Niet al te blij was Met zijn besluit Maar goed Time will tell En dan zullen we zien Zoals die mevrouw zegt Welk gewicht wij moeten toekennen Aan de manoeuvres Die politiek nu worden gemaakt Goedemorgen U bent in de uitzending Mevrouw De Edel Achtbare Goedemorgen Goedemorgen En dat zaakje van Akin Bodo Voor mij betekent hij niks U weet nog een termijn terug Had hij zichzelf een kandidaat gesteld Voor assemblée En toen hij is gekozen Zegt hij nee Ik blijf directeur bij Razzalvo Zullen jullie dat herinneren? Nee Maar zeg het maar Hij had zich kandidaat gesteld En hij is gekozen Mensen hebben op hem gestemd Toen zei hij nee Ik blijf directeur bij Razzalvo Dat ben ik bedrouwbaar weet je En nu zegt hij Hij had zijn sitel ingelieverd En nu Dit hij weer verzoek om weer te komen Wat zijn achterman Zegt dat hij weer in de assemblée moet zitten Dat moest hij gedaan hebben Voordat hij in leverde Dan moest hij zijn achterman hebben al gesproken Hij neemt eerst die beslissing En dan pas gaat hij bij de achterban Hoe geloofwaardig is hij Ja toch En hoe meer moet hij in de toekomst gaan vertrouwen Na een paar maanden Gaat hij weer zo iets kunnen doen Als ik voorzitter was Ik zal blij Ik zal het nooit meer accepteren Ja toch En Er is een opvolger toch Ja toch Als hij bedankt Gaat er toch een opvolger zijn En misschien heeft hij opvolger al Het jas en dat gekocht Het jas en dat gemaakt En heeft een begroting gemaakt In de komende vijf jaar ga ik zoveel verdienen Ik neem een lening Weet je Dus de hele droom van die andere opvolger is Naar de maand toe als het ware Misschien gaat die man hem nog voor de rechter brengen zelf Dus voor mij is hij geen enkele waarde aan betrokken Dankuwel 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 Ja Zoals ik zeg De tijd zal het uitwezen Ik kan me er wel een voorstelling bij maken Dat een beslissing om te zeggen Dat je geen parlementariër meer wilt zijn Een beslissing is die je niet over één dag ijs laat gaan Dus ik ga er gevoeglijk van uit Dat hij daar goed over zal hebben nagedacht Alvorens hij het besluit heeft genomen En ook zijn stellingen dat hij met Dat hij zich in een aantal zaken niet terug kan vinden Van de NDP Maar goed Nogmaals Wat het heeft moet het volk daar vertegenwoordigen En Niet het volk Dan wel zijn achterbaan Het heel Surinaams volk Dus Indien en voor zover juridisch mag blijken Dat hij Terug in het parlement toegelaten wordt En dat daadwerkelijk zijn beëindiging Dat hij dat daadwerkelijk kan intrekken Dan zal hij zich gedurende de komende vijf jaren Gaan moeten bewijzen Aan het volk dat hij vertegenwoordigen Dat zijn wij En dan zal het volk dan Ja zeg maar Dan moeten aangeven op de eerstvolgende verkiezingen Wat het volk vindt van het besluit dat hij heeft genomen Maar goed Hij heeft de ruimte dan In het geval dat hij weer toch wordt toegelaten Om zich te gaan bewijzen Dat hij daadwerkelijk het belang van het volk dient Goedemorgen U bent live in de uitzending Goedemorgen Goedemorgen Mooie vrouw Met Assisa Goedemorgen Lept het wel? Ja zeker hoor Hoe gaat het met u? Hoe voel je je? Prima Oh oké Geen angst Dus het gaat? Ja Oké Ik zie waar mijn andere schatje niet Maar mijn begint ook een odde via jou Ja We waren ook die Ja Ja precies Ik heb een Niet een vraagje Maar ik vind iets zielig wat gebeurt in mijn land Ja en wat vrouwen Foto's maken Voor vrouwen Die psychisch Problemen hebben met hun gezondheid Ik vind een vrouw Zou eigenlijk een vrouw goed moeten beschermen En ik heb het afgekeurd Dat vrouwen Een naakte vrouw die psychisch Is Gestoord is Niemand loopt naakt zomaar op straat En dat jij staat Te fotograferen En dan zit je dan op Facebook Ik moet het woord niet gebruiken Maar ik zeg het Ik vind ze Heel gemene vrouwen Dat je dat doet Want je bent vrouw Dat doe je niet En dan ga je die vrouw nog Aanspreken Helemaal niet mooi Want als je een echte vrouw hebt Dan neem je een doek Dan loop je naar buiten En dan maak je haar dicht Ja Ja toch? Duidelijk Ja zeker Je moet haar beschermen En dat deze vrouw Niet vandaag naakt loopt op straat Die vrouw loopt al een tijdje Want ik heb het voor een jaar of twee Zelf mogen zien En er is een instantie PSS toch? Voor deze mensen Wat doen ze? Want die mevrouw loopt niet vandaag op straat Zo Het is schandelijk voor mij als vrouw Het kan een zus zijn Het kan een moeder zijn Het kan een familie Hoe zou je voelen? Duidelijk Ik heb moeite met dat stukje van Dat vrouwen dat doen En ten aanzien van De ziekenhuizen Niet iedereen is slank Je hebt mensen die Slechterbeen zien Je hebt mensen die een beetje meer gewicht hebben En niet iedereen kan gelijk lopen naar binnen Van een ziekenhuis naar de dokter toe Ik vind de maatschappelijke Werkers of de Mensen die zo'n ziekenhuis De nodige behering hebben dat ze Denken aan goede rolstoelen Ik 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 Academisch doet z'n best Maar Bepaalde ziekenhuizen Als je die rolstoelen ziet Is niet om terug te geven En nu Aan de Alasma Abbasem Bouworde Hoe kom je dan bij de dokter Als je dan slechterbeen bent Met een broek op broek een rolstoel Of een Heel Ja ik weet niet hoe ik het moet zeggen De zitvlakte van de ziekenhuizen Zijn vreselijk slecht van bepaalde ziekenhuizen U weet het niet ik heb het mee mogen maken En ik wil ook praten tot de doktoren van de ziekenhuizen Hou een beetje rekening met de patiënten Die niet zo lang kunnen zitten in de wachtzaal Want sommige mijn doktoren hebben hun werk Ze moeten gaan opereren Maar spreek de mensen even aan Want niet iedereen is zo sterk genoeg Om daar te zitten Op die kapotte stoelen Ik ga een van ze doen En dat is net een ziekenhuis Heel slechte stoelen om daar te zitten En laat men wat doen Aan het rolstoelensysteem In de ziekenhuizen Voor de mensen Die slechterbeen zijn En de mensen die een beetje meer gewicht hebben Dank u wel En een prettig en krachtige morgen verder Dank u En voor u ook een fijn weekend Nou over het eerste Waar de mevrouw het over gaat Over iemand die naakt is Ik ben persoonlijk niet bekend met dat geval Maar in zijn algemene kan ik zeggen Dat we inderdaad Als vrouwen elkaar moeten beschermen En soms hoor je vrouwen zeggen En dan zijn het dan de oudere weesere vrouwen Dat in sommige gevallen vrouwen elkaar kapot maken En ik moet helaas zeggen Dat dat in sommige gevallen inderdaad zo is Dus wij gaan Wij moeten gewoon werken aan onszelf Elkaar poweren Elkaar supporten En bovenaan elkaar beschermen Want als het goed gaat Met de ander Dan gaat het ook goed met u Dus inderdaad We kunnen er niet anders naar eens zijn Over dat punt Wat eigenlijk de faciliteiten betreft in het ziekenhuis De mevrouw heeft aangehaalde rolstoelen Etc Eigenlijk gewoon de medische faciliteiten Die medische faciliteiten zijn Inderdaad Ook wat ik heb meegemaakt Soms Niet Niet prettig Niet comfortabel Die mevrouw zei niet Iedereen heeft hetzelfde bouwmodel En inderdaad Maar het probleem waarmee De ziekenhuizen te kampen hebben Moeten we niet onderschatten Het is gewoon Een verschrikkelijk grote financiële crisis In die gezondheidssector En het is niet iets van nu Het is iets van al jaren Waarbij die lichtdagtarieven Onder andere Die koers daarvan is nooit aangepast geworden Dus Waar de financiële verplichtingen moeten worden voldaan Nu eigenlijk tegen Bijna niet eens die centrale bankkoers Want voor die koers kan je bijna geen dollars vinden Maar voor de straatkoers Die tarieven Zijn zodanig Uit balans Met de lichtdagtarieven Die worden gehanteerd Als het gewoon moeilijk is Voor die ziekenhuizen Om te kunnen voldoen A Die dagelijkse verplichtingen Die ze hebben B Goede kwalitatieve gezondheid Zorg te bieden Want als dat geld er niet is Is het gewoon Bijna Onmogelijk Om die diensten te kunnen bieden Dus wat die regering gaat moeten doen Is een grondige evaluatie Gaan moeten plegen Aan Eigenlijk Het kunnen opkrikken En het in realistische verhouding Te brengen Van de tarieven Die worden gehanteerd Er was ook aangegeven Door de minister van volksgezondheid Dat die ziekenhuizen Eigenlijk zelf hun schulden Moeten gaan betalen Maar het is bijna niet te doen Als je De ziekenhuizen Ook niet het mandaat geeft Om zelf die tarieven te gaan betalen Dus onze gezondheidssector Is al een paar jaren In een diep financieel gat En als de regering Niet tijdig die maatregelen treft Hou ik in elk geval Wel mijn hart vast Over de toekomst daarvoor Dus ik hoop dat de regering Er uitkomt En in elk geval Samen met de ziekenhuizen Kom tot die besluitvormingen Die er toe zullen resulteren Dat de ziekenhuizen Die financiële middelen Kunnen gaan genereren Die nodig zijn Om op zo'n minst Die kosten te kunnen voldoen Goedemorgen U bent in de uitzending Goedemorgen Kunt u me horen? Ja, u bent in de uitzending Morgen Ja, goedemorgen Dank u wel U doet het geweldig Dank u Meneer Goedemorgen U bent live in de uitzending Laat me gelijk Goed Ja, u bent in de uitzending U bent in de uitzending In de uitzending In de uitzending Deze onderwerp In de uitzending Suriname Dan kunnen we beginnen Dan kunnen we beginnen In de uitzending In de uitzending Om te onderzoeken In de uitzending In de uitzending Alleen maar om een indicatie te geven Hoe verschrikkelijk achteruit Die economie is gegaan En dat de meeste mensen Het gros van het land Heeft het gewoon zwaar Want de lonen De lonen van de meesten Zijn niet verhoogd Maar tegelijkertijd Zijn je uitgaven bijna verdubbeld En dat zijn voor vele mensen Uitgaven waar ze niet op hadden gerekend Als we bijvoorbeeld moeten kijken naar mensen Ik noem maar wat er Als je een auto hebt gekocht En je hebt De lening De schuld die je daarvoor moet aflossen Is misschien een valuta Is een US Dan was je schuld Misschien je aflossingsbedrag Duizend SRD Maar door die koersstijging Is je aflossingsbedrag Kan twee Drie maal hoger zijn Waar je je niet op had kunnen voorbereiden Of wat je niet in je planning had Waardoor Vele huishoudens Het enorm moeilijk hebben De regering is bezig Met een crisis en een herstelplan En wat die regering gaat moeten doen Willen wij hier uitkomen Is aan de ene kant ervoor zorgen Dat die overheidsuitgaven worden verminderd En aan de andere kant Gaat die regering voor moeten zorgen Dat die inkomsten worden vergroot Om die uitgaven te verminderen Weten we dat een van de hete hangijzers is Dat zijn de stroomtarieven Er wordt verschrikkelijk veel gesubsidieerd Aan EBS Alleen maar om die tarieven De afgelopen jaren laag te houden De energiedeskundigen Die hebben aangegeven Dat dat niet meer uit te houden is Omdat Het tarief Wat Wat de burger betaalt Is zo laag Dat het is ver beneden De kosten De daadwerkelijke kosten Dus stel je nou eens voor Ik noem maar wat Het kost om stroom op te wekken kost 10 gulden En wij betalen 2 Dan is er een gap Een hele grote gap En die gap Daar komt de overheid in En De overheid zegt Luister We moeten dat gaan verminderen Want ik moet mijn uitgaven Terug gaan draaien Dus De regering is daarmee bezig Wij kijken uit Naar hoe Dat zich gaat voltrekken Ten aanzien van de Vele subsidies Die worden gegeven Waaronder voor EBS Voor wat Het vergroten Van de inkomsten Betreft Worden er belastingen Ingevoerd We hebben al gezien Recentelijk Dat er drie belastingswetten Zijn aangenomen Er solidariteitsheffing Dat die er komt Dan kijken we Naar hoe dat gaat Met de ambtenaren In vergelijking met De particuliere sector En waar de overheid Heel voorzichtig mee moet zijn Is dat die particuliere sector Dat het niet onnodig Zwaar getroffen wordt Want daar heb je dan de verschillende Of althans in die hele samenleving Maar die particuliere sector Die gaat er voor moeten zorgen Dat er genoeg banen zijn Waardoor de mensen die in overheidsdienst zijn Eventueel kunnen afvloeien naar die particuliere sector Want zoals we weten Is een van de grote uitgavenposten Ook het log-ambtenarenapparaat Dat we hebben Kortom Die economische crisis waarin we zitten Is immens Er wordt een heleboel gesproken over IMF Maar de regering gaat ons Nog moeten komen uitleggen Precies Wat een mogelijke deal kan inhouden Tot zover Die deal is er nog niet Maar de regering gaat die samenleving moeten informeren En er zijn een heleboel die zeggen Ja IMF is niet goed Het is niet goed Maar ik vind dat we eerst goed moeten gaan luisteren Naar wat is het voorstel dat er op tafel ligt Voordat we kunnen gaan schreeuwen Het is niet goed Want we gaan een financiële injectie nodig hebben Als we niks doen Gaat die economische crisis alleen maar verergeren Die koers gaat blijven stijgen Dus er moet een financiële injectie gaan komen Om die situatie beheersbaar te maken We gaan nu over naar een korte break En we zijn straks met u terug Bij Rashid Spierkant Kul Aars or Kul Tot zo Namaskar En we zijn straks met u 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 straks met u straks met u straks met u straks En we zijn straks met u straks met u straks met u straks met u straks En we zijn straks met u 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 straks नाम जो है इन चीज़ों का ये स्टाबिल रहे ये दिन पे दिन नहीं बढ़ाया जाए तो इसका गरंटी देने के लिए सरकार इस पर काम कर रहे है और ये गरंटी सरकार लोगों को देना चाहते है कि सभी बासस खुद्रिन जो है और साथ में भी ब्रोट, ब्रेट और पुलीस जो है ये फिबरबारी के पहली तारिक से शुरुबात करेगा जो सरकार का सामान है और सरकार का मुबिल एर, अपराटूर जो है और गाडी जो है जो लोगों के पास है इसको वापस लाने के लिए पुलीस इसमें मदद करने वाली है और ये खबर मिनिस्टर अबन अगर आपके पास ऐसा कोई समान है तो आप उसे वापस लाइए और कहने के बाद जितने लोग ऐसा नहीं किये है तब से खोजबी चल रहा था कि समान सरकार का जो समान अपराटूर गाड़ी इत्या दी किसके पास है अब बहुत से जानकारी मिल गया है तो तीस तारीक जनवरी जनवरी के तीस तारीक अब लोगो का इंतजार नहीं किया जाएगा कि लोग समान वापस लाएए अब पुलीस खुच जाएगा इन लोगों के पास ये सारा समान लेने के वास्ते ऐसे मिनिस्टर नौर महम्मद ने कहा है अभी हाली में कुछ टिप खेफर जो है ये सब जानकारी दिये थे मिनिस्टेरी को और तब कुछ गारी जो है एक माई बोट और एक बुस गारी जो है ये वापस लाया गया है और ये सरकार इसको इस्तमाल करने वाले है अपने काम के वास्दे जो सरकार का समान है इसका हगदार आम जनता नहीं है तो अगर आपके पास ऐसा कुछ है तो मिनिस्टर नौर महम्मद ने लोगों से गुजारिस किये है इसे वापस लाने के लिए अगर आप वापस नहीं लाएंगे तो पुलीस विबरवारी के पहली तारिक से आपके पास आएगा यता सारा समान लेने के वास्ते मिनिस्टर अमर रावाधीन फॉलक्स खुसंधेट का मिनिस्टर जो है ये बद्राइफन को कहा है कि जो लोग घौर नहीं करते हैं रेखल्स पर बे ओखे और मैनेज्मेंट आउटब्रीक टीम का जो रेखल्स है इन लोगों के जो रेखल्स होते हैं कॉफिट माद रेखल्स जो ही जो लोग घौर इस्वर नहीं करते हैं उन लोगों को चटाउनी दिये है मिनिस्टर ये कहा है कि जो बद्राइफन होते हैं और दूरी जो है, देर मेंतर का लोगों को रखना चाहिए, दूरी मेंतर बनाई रखना है, देर मेंतर का दूरी, लेकिन इन लोगों का खुट का परसोनेल जो होते हैं, जो लोग दफ्तरों में काम करते हैं, बद्राइफन में काम करते हैं, परसोनेल जो है, यह सब मात रेहर पर गोर नहीं करते हैं, यह पता चला है कि खास्ता और पर लोग नूइस मॉन्ट काप नहीं लगाते हैं और इस पर अब गोर किया जाएगा तो मिनिस्टर जो है यह बद्राइफ उनको और भी ओफर हैज का तोरन पर लोगों को चिताउनी दिया गया है कि इस पर लोगों को गोर करना चाहिए, चाहे आप भीतर डिफ्टर में है, कोई आपके पास नहीं है, लेकिन आपको यह मॉन्ट काप रखना है, यह मॉन्ट नूस काप आपका होना बहुत जरूरी है यह जो अफस्तान थे, अंधर हाल अफ में ही तरका, कोफ़िद अफस्तान जो है इस पर आपको गोर करना है, और अपने हाथों को आपको वखट बख़ पर, आपको डिस इन्फेक्टियर करना चाहिए, यह साफ करना चाहिए, धोना चाहिए, साबून के साथ, अगर लोग इस पर खौर नहीं करेंगे, तो हो सकते हैं, आप लोगों को एक बूता भरना परेगा, और ये बूता जो रहेगा, ये 105 तख SRD पर पर सोन रहेगा, तो इस पर ज़रूर आप खौर कीजिए, ये मिनिस्टर अमर रामदीन के तरफ से पुकार है, वैसे हम आपको बता दे कि आ पुका हメुश्र की आपकान लुट गळू बहेगा, IKवश्र का मनर रहेगा, जो रहेग।ध कर आपको नुटकर भी yवश्र का मीुट थे गजगश्र की आपकान लुटर एक और खबर जो हम आपको बताना चाहते है, ये COVID से थोरा बहुत जोड़े भी है, कि SLM, सुरिणाम से लुगटवार्ट मात्सकाप है, हमारा नेचनल केरियर जो है, ये एट वार को एक रेपात्रियात्सी फ्लुख्त करने वाले, औरान करने वाले है, अमस्तर्दम तक. पर हमारे वो अमस्तर्दम और अमस्तर्दम से जो लोग कहां से आना चाहिए बापस सुरिणाम देज, इन लोगों को भी वापस लाया जाएगा, एट वार को ये जो रेपात्रियात्सी फ्लुख्तन रहेगा, वैसे औरान पसाशीर्स के वास्ते यात्रों के लिए नहीं होता है, लोगों से कहा गया है कि लोग सुरिणाम एरविस के पसाश कांतोर पर आज दिन में जा सकते थे, रेगेस्तर करवाने के लिए, जो लोग एसेलम के साथ उडान करना चाहते हैं, लेकिन ये खास बात है कि पसाशीर्स यात्रियों जो है, इन लोगों के पास एक नई खा सेफ इन तस बेर, आगे में अगर आप एरपॉर्ट पर आएंगे तो वहाँ पर आप को भरना चाहिए, ये पैसा आपको भरना है ये स्नल टेस्स के वास दे क्योंकि ये स्नल टेस्स बाईग्य पॉर्ट पर आपको करवाना है, आप के पास भी एक खुसांत हैस फरेकलारिं हुई यात्रियों के लिए पास होना चाहिए बाकी हम आपको यह बता दे कि लुखत रॉम यह बंध है यह आपको पता है स्रिफकार खुफलुखतन के लिए खुला है और हॉलेंड में एक नेखाटिफ रैस अत्फिस दिया गया है सुरिणाम देश के वास्ते लोगों से कहा गया है यहां पर नहीं आए हॉलेंड में वैसे एक नेखाटिफ रैस अत्फिस है 18 देशों के वास्ते इसमें सॉद अमेरिका के सभी देशों है जिसमें सुरिणाम देश इसका हिस्सा है सुरिणाम देश भी सॉद अमेरिका में है तो सुरिणाम देश के वास् और यह थीस तारीक आज सनी चर्शे द्रीयंट विंतख यानि वारी से सेर्गियो आकिमबो तो एक्स मिनिस्टर जो एन्हा का है और ग्रासालकों का दिरेक्टर भी रह चुके है यह परलमेंटारियर जो चुना गया था इलाका ब्रोकोपॉंडो में अन्डीपी के तरफ से यह पिछले हफ़ता हम आपको बताये थे कि यह अपना कदम वापस लिये है यह कहते हैं कि अब वो परलमेंटारियर नहीं बनना चाहते है या नहीं रहना चाहते है वो पर्लमेंट में अपना काम जारी नहीं करेगा, वो पद्री वो छोड़ रहे है बस बात्चीत करने के बाद काफी आवास उठाया किया है और ये अब सुनने में आया है कि इनका अक्तरबंग ये चाहते है कि ये पंजिखर में रहे और अपना काम जो है वो जारी करे तो ये देयाना का कुर्शी जो है अब वो नहीं छोड़ेंगे ऐसा एक खत में उन्होंने असम्बली का फोर्शेतर मारीनस बेई के सामने रखे है ये एक खत में लिखा गया है कि ये जो सरहियु अकइमबो toim जो है ये कहा है कि वो अपना काम जारी करेगा पंजगर में वो देयाना का लिद encaps का मैंबर रखेगा दसकुन्दखन जो है विसे सब गया लोग जो है और यूरिस्दन जो है कुछ लोगों का ये कहना है कि ये मुम्किन नहीं है क्योंकि सुरिणाम दिसके खुरूंतवेट में साफ साहिर लिखा हुआ है कि अगर कोई अपना अंसलख इन दिन करता है कोई अपना पद्वी छोड पर्लमेंट का फोसेदर जो है वारिनस बई ने कहा है कि उनका यूरिस्दन जो है इस पर खुजबीन कर रहे है आगे जानकारी रहेगा तो हम आपको बिताएंगे कि सेर्खियो अकिम बोत जो है ये पर्लमेंटारियर रहेगा या अब नहीं रहेगा इस बारे में हम आगे जानकारी जरूर आपको देंगे अगले प्रोग्राम में ये आखरी खबर है आज साथ दिन में शुक्रिया नमस्कार और खोड़ा हापीस